असलाम उलेकुम दोस्तों उमीद करते हैं कि आप सब लोग खेर रहे से होंगे और खुशाल जिन्दी की उजार रहे होंगे इल्लाद आला की रहमत के साहे में सबसे पहले हम आप लोगों को कुछ आवदीद करते हैं आपके अपने चैनल देसी डॉक्टर में जिसमें हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं बहुत ही कमाल के देसी नुसका जात, खुबसूरती के लिए ब्यूटरी और घरेलू टोटके तो आप हमारी चैनल लाग भी तोपर सब्सक्राइब करने के बाद आपने सिरफ ये करना है कि साथ मने बैल वाले आइकन को दुबा देना है इस लोगों में भी आ जाता हैं जिसकी जची बहुत जाता आते हो सकती हैं जाता दो धना करना भी कमरदद का बाद बस बन सकती है, सबसे पहले निवे पर आपने ये करने है कि चुहारों का इसके लावा दूसरे मुपर अद्रक का रस और घी मिलाकर पीने से कमरदर ठीक हो जाता है यानिके अगर आप अद्रक और घी का रस एक जैसे मिकदार में लेकर इस्तमाल करें तो ये भी आपको कमरदर से निज já stand द्रक बहुत ज़्यदा बहुतर साबित हो सकता है आप ये भी उसका इस्तमाल कर सकते हैं इसके लावा टी सेनवर पर मेथी की सबदी बिना कर खाएं ये भी आपको कमरदर से बहुत ज़्यदा जल्दी निजात दिवा सकती है मेति के सब्दी में ऐसे इज़ा पाई जाते हैं जो के आपके जिसमें कमरदर की खात्मे का बास बनते हैं इसके अलावा लीमू का रस एक चमच, लहसन का रस एक चमच, पानी दो चमच मिलाकर आपस में रख दें और इस खुरा को आपने दिन में दो मर्तबा सुबा और शाम इस्तमाल करना है ऐसा करने से ये होगा कि आपका कमरदर दाइसा इसा मुकमल तोर पर खतम होता चला जाएगा तो दोस्तों ये थे चंद नुस्खे जिनका इस्तमाल करके आप अपने कमर्दद से निजात पा सकते हैं और कमर्दद को बगा सकते हैं इसके लावा ये आपकी सहित पर बहुत जादा मुस्पत असरात मुरतब करते हैं इनका इस्तमाल आपके सहित को बहतर मनाता है तो अगर आप इन नुस्मों का इस्तमाल कर सकते हैं ये आपको कमर्दत के इलावा आपके सेहत को बहुत जादा बेहतर बनाने में मावन साबित हो सकते हैं. तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपको ऐसी मजीद हेल्टिक्स वाली वीडियो मिलती रहें, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजएगा, हमारे वीडियो को लाइक किया करें, अपने दोस्तों और फैमिली के साथ लाजमी शेयर किया करें, ताकि वो भी इससे फाइदा उठा सकें, अगली वीडियो तक के लिए रखेगा अपना ख्याल, हमें देजेगा इजाज़त मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्ला हाफिज,